हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? मैं आरडी डिजिटल दुनिया के तमाम साथी लोगों का और दोस्तों का स्वागत करता हूं। और ग्रुप डी आगामी दिनों में होने वाली है, तो जिन जिन की ग्रुप डी की एग्जाम है वो इस सीरीज के सभी वीडियो को ध्यान से देखें और 10-20 मिनट रोजाना निकालें, जिससे उनके एग्जाम्स में, पेपर में मैथ्स और रीजनिंग का स्कोर है वो निश्चित तौर से बढ़ने वाला है। आपके पास में यहाँ पर जो क्वेश्चन करवाए जाते हैं वो पेपर में हूबहू भी देखने को मिल सकते हैं। संख्याएं छोटी-मोटी बदल सकती हैं। आगामी दिनों में जो पैटर्न के कुछ क्वेश्चंस आ रहे हैं और जो अभी हाल ही में आए हैं और पिछली एग्जाम्स के माध्यम से मैंने अलग-अलग श्रृंखलाबद्ध तरीके से आपके लिए कुछ सौ, डेढ़ सौ, दो सौ क्वेश्चन सेलेक्ट करे हैं और उनमें मैं हर वीडियो में कुछ सेम सी टाइप के और सेम समझ के जिनसे रिलेटेड घुमा घुमा के आपसे क्वेश्चन करे जाते हैं, उनको कैसे इजी तरीके से करें वो लेकर हाजिर हूं। तो आज वाले वीडियो में कुछ इस प्रकार की बातें जिनमें कुछ हिस्सा देता है कि ये इतने लोग हैं और उनमें से इतना हिस्सा ये है, उसे कैसे करा जाता है। पहले आप एक बार नजर दौड़ा लें कि कौन से क्वेश्चंस को आज आप मेरे साथ अगली 15-20 मिनट में सीखने वाले हैं। वीडियो हमारे ये 15-20 मिनट के ही होने वाले हैं। कुछ ऐसे क्वेश्चंस जिनमें आपको कुछ इनकम इनकम से रिलेटेड या सेविंग, बचत, आय वगैरह से रिलेटेड देता है। ऐसे दे देता है कि इतना हिस्सा इसके पास, इतना हिस्सा इसके पास, शेष किसी और के पास, तो बताइए वो शेष वाला हिस्सा कितना था। और कुछ ऐसा दे देता है कि इतना कीचड़ में हिस्सा है, इतना पानी में हिस्सा है, 5 मीटर सतह के ऊपर है, टोटल लंबाई बता दीजिए उसकी। सभी जो क्वेश्चन हैं सेम साइज से ही सोल्व करे जाते हैं। आप देखिए कुछ अड़म दड़म रट लेते हैं, ट्रिक फ्रिक रट लेते हैं या मैथ्स को थोड़ा कॉम्प्लेक्स तरीके से देखते हैं तो ये आपके लिए मुश्किल हो सकते हैं। बाकी मुझे नहीं लगता कि ये ज़्यादा मुश्किल हैं। बहुत आसान तरीका मैं आपको बताने वाला हूं इन क्वेश्चंस को। तो ये कुछ क्वेश्चन होने वाले हैं 5-7, और भी टाइम रहा तो और आगे भी करेंगे। तो फटाक से देख लेते हैं हम, शुरुआत से ही शुरू कर देते हैं चीज़ों को। और पहला क्वेश्चन, एक स्कूल में 200 छात्र हैं जिनमें से 7/10 छात्र लड़के हैं। देखिए आप सभी को ये समझना होगा कि कहीं भी ऐसा कोई हिस्सा आ जाता है, 7/10 कहीं पे लिखा हुआ रहता है, कहीं 9/11, कहीं पर क्या, ऐसे भिन्न। तो मेरी एक छोटी सी बात को समझिएगा आप। देखिए जब हम स्कूल में पढ़ते थे या टेस्टों की कॉपी होती थी, उसके ऊपर टीचर्स लोग कुछ इस प्रकार से नंबर देते थे कि 10 में से आपके 7 आ गए, 10 में से आपके 0 आ गया, ऐसे ही तो कहते थे। तो कहां से आ गए ये? 10 में से आ गए। कहां से, किस में से, किसका, किसका ये 0 है वो किसका है, 10 का है, 10 में से है।
किस पर है या कुल, आप यूं समझिए कुल। नीचे जो होता है तुलनात्मक ऑपरेटर होता है मैथमेटिक्स में, तो आप ऐसे पढ़िएगा 10 में से 0, 10 में से 7, जैसे आप छोटी क्लासों में पढ़ा करते थे वैसे। तो अब यहां आप क्या कहेंगे, यहां पढ़ेंगे कि 10 में से 7 छात्र हैं कि सर जिसमें से, यानी कि 10 में से 7 क्या हैं छात्र। आप समझ जाइए कुल कितने हैं, तो आप कहेंगे सर 10 में से हैं तो टोटल कितने हैं 10, इनमें से कुछ हैं छात्र और कुछ हैं छात्राएं, प्रश्न के अकॉर्डिंग छात्राएं। तो नीचे वाले को टोटल मान लीजिए, ऊपर वाले को जो कंपेयर कर रहा है वो मान लीजिए। आप कहेंगे सर 7 छात्र, तो 10 में से 7 छात्र हैं, तो आप कहेंगे सर 3 छात्राएं हैं, बस हो गया समाप्त। अब यहां पर उसने कुल बताए हैं, कुल 200 छात्र हैं, टोटल हैं ये छात्र सभी को कहते हैं, सभी विद्यार्थियों के ध्यान दे, जिसमें से यानी 200 में से, तो ये टोटल कितना हो गया 10 बराबर आप कह देंगे सर ये 200 दे रखा है, वो कहता केवल छात्र, तो ये 7 बराबर होता, 10 बराबर 200। यदि कहीं पर 10 बराबर 200 हो मेरे भाई, तो आप कहेंगे सर 1 बराबर 20 होगा, 10 बराबर 200 तो 1 बराबर 20, और आपको चाहिए 3 बराबर, तो 3 बराबर हो जाएंगे 60, 1 बराबर 20 तो 3 बराबर 3 गुणा कर दे 60। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाता बी विकल्प 60। बहुत ही आसान चीज है। आपसे पूछता कि छात्र कितने हैं वहां पर, तो 7 बराबर में कैलकुलेट कर रहा होता। यदि वो कहता छात्र कितने, तो 7 1 बराबर 20 हो तो 7 बराबर 140, 200 में से 140 छात्र हैं, 60 वहां पर छात्राएं हैं, और टोटल जो स्ट्रेंथ है वो 200 है। तो ऐसे प्रश्न को जब भी पढ़े इस नीचे वाले को टोटल मानिएगा। अब देखना कितनी आसानी से आप सवालों को समझ से ही कर देंगे। ये सवाल देखिए, अब आपको ऐसा लग रहा होगा सवाल बदल गया, लेकिन आप इसे बहुत आसानी से सोल्व कर देंगे। क्यों? अभी मैंने कहा 3/10 को समझिए, 3/10 का मतलब क्या होता है, 10 में से 3, 10 में से 3 किसका, आय का, आय का 3/10, यानी आय का 10 में से 3 खर्च कर देता है। आय का मतलब आय कितनी है 10, जिसका जिसमें से वो नीचे होता है हमेशा मैथमेटिक्स में। 10 को तो मान लीजिए आय, अब आय में क्या होता है, ये खर्च प्लस बचत का टोटल होती है आय। आप कहेंगे सर खर्च प्लस बचत का टोटल होती है, 10 रुपया हमने आय माना है, प्रश्न के अनुसार 3/10 को आप पढ़ना आ गया होगा, 10 में से 3 खर्च करता है। इसे ऐसे पढ़ें जैसे नंबर आते हैं कि नहीं अपने टेस्ट में, 10 में से 3 नंबर आ जाते हैं, तो आप कहेंगे सर 10 में से 3 खर्च करता है, तो खर्च कितना करता है मेरे दोस्त, 3 करता है, और 10 में से करता है तो बचत कितनी करता होगा, 7 की करता होगा। अब प्रश्न में एक डाटा देगा, ये 2100 रुपया क्या है, तो आप कहेंगे सर ये 2100 रुपया बचत है। यदि ये बचत है तो बचत के बराबर कर दें इसको, यदि ये खर्चा है तो खर्चे के बराबर कर दें इसको, यदि ये इनकम है तो इनकम के बराबर कर दें।
इक्कीस सौ रुपए की बचत, तो आप कहेंगे सर सात बराबर इक्कीस सौ हो गया। अब प्रश्न समाप्त हो गया, मन में ही समाप्त हो गया। आप कहेंगे सर अब तो क्या ही करना है, सात बराबर इक्कीस सौ है ना, तो एक बराबर तीन सौ हो जाएगा, सात तिया इक्कीस, एक बराबर तीन सौ, देन तीन बराबर नौ सौ, तीन बराबर नौ सौ और दस बराबर तीन हजार। तो आपका राइट आंसर उसकी इनकम पूछी है, आय क्या है, तो आपका सही जवाब हो जाता बी ऑप्शन। कितनी आसानी से कर सकते हो इनको, देखिएगा इनको, सुनिएगा। डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी के क्वेश्चंस को अभी मैं करना सिखाऊंगा, आप ऐसे चुटकियों में उनको कर देंगे। आसान वे में आपको उल्टा सीधा मैटर यदि कहीं रटाया गया है या आपने समझ रखा है तो इन सभी क्वेश्चंस में वहां दिक्कत आ सकती है। अब देखिए आपको ऐसा लग रहा होगा कि यार प्रश्न थोड़ा अलग आ गया ये तो। अभी भी देखिए इस लाइन को पढ़िए, आय का साढ़े बारह परसेंट बचत करता है, आय का। अब देखिए साढ़े बारह परसेंट क्या होता है, पहले तो मैं इसे समझा दूं। अभी भिन्न आ रही थी, बटे में आ रही थी, अभी कुछ परसेंट डाटा आ गया तो आप कहेंगे बारह दो चौबीस एक पच्चीस, पच्चीस बटा दो सौ है ये। दो सौ क्यों है, ये परसेंट का भी नीचे सौ लगेगा तो दो सौ है, एक बटा आठ हो गया, पच्चीस अंटे दो सौ, ये हो गया एक बटा आठ। यानी साढ़े बारह को कोई ऐसे देखता कि आय के एक बटा आठ की बचत करता है, की बचत करता है। इस लाइन को ऐसे पढ़ना था, बहुत आसान हो गया, खत्म हो गया मेरे भाई। अब तो क्वेश्चन आय के एक बटा आठ, आय के किसके किस में से टोटल नीचे होता है किस पर, आय के, तो आय कहाँ रहेगी नीचे, तो आय को मान लीजिए आप आठ रुपये, आठ में से बचत जो रही है और जो खर्च का टोटल, तो आठ में से एक की बचत रही है। एक बटा आठ को हमेशा ऐसे पढ़े, आठ में से एक, आठ में से एक, तो आठ में से एक बचत रही है तो एक बचत रही है तो सात खर्चा रहा है। अब प्रश्न में देखो, प्रति व्यक्ति प्रति माह की आय क्या है, आठ सौ पिचहत्तर खर्च करता है, प्रति माह आठ सौ पिचहत्तर खर्च करता है। तो आप कहेंगे सर ये जो आठ सौ पिचहत्तर है ना वो खर्चा दिया हुआ है, तो खर्चे के बराबर आठ सौ पिचहत्तर कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। सात से काटेंगे, सात एकम सात, एक बचा सात दुआ चौदह और सात पंजे पैंतीस, यानी एक बराबर आ गया एक सौ पच्चीस। एक बराबर एक सौ पच्चीस, तो उसकी आय पूछी है, तो आय कितनी मानी है आपने आठ, तो आठ बराबर क्या होगा, इसको गुणा करा तो एक सौ पच्चीस अंटे कर दीजिए, इधर आठ से गुणा किया तो एक सौ पच्चीस को आठ से आठ पंजे चालीस, चार बचा सोलह चार बीस और दस हजार रुपया आपका यहां से राइट आंसर आ जाता। देखिए आसान होती हैं चीजें, बस आपको सोचना आना चाहिए उन्हें।
ऐसा जब भी आए परसेंट में डाटा आए भिन्नों में बदलने, साढ़े बारह परसेंट को आप पच्चीस बटा दो लिखेंगे, फिर सौ नीचे आएगा तो पच्चीस बटा दो सौ बनेगा, उसे एक बटा आठ लिख लिया तो आय का एक बटा आठ बचत करता है। ऐसी लाइन, ऐसी लाइन को पढ़ना बता दिया कि एक बटा आठ को क्या पढ़ें आप, कि आठ में से एक हो रहा है, तो आठ में से एक, आठ में से एक ये जो मामला था, तो आप ये कहेंगे कि जो आठ में से एक जो मसला रहा है वो बचत का रहा है। तो आठ आप इनकम को मान लें, आय को मान लें, एक रुपया बचत करता है तो सात रुपए वो खर्च करता होगा भाई, और पर्सन के अनुसार खर्च कितना दे रखा है, जो दे रखा हो, जो रुपया दे रखे हो आठ सौ पिचहत्तर, इक्कीस सौ, बाईस सौ, उनको उसके बराबर कर दें। जो हिस्सा आपने खर्च का दे रखा है तो खर्च वाला हिस्सा जो बना है यहां से एक बटा आठ के अकॉर्डिंग उसके बराबर कर दें। तो आप कहेंगे सर एक बराबर एक सौ सात बराबर आठ सौ पिचहत्तर आया तो एक बराबर एक सौ पच्चीस आया, आठ बराबर एक सौ पच्चीस को आठ से गुणा करने पर हजार आ गया। चलिए और देखते हैं बेहतरीन से क्वेश्चन। ये देखिए ग्रुप डी में आया हुआ है और इकतीस अक्टूबर दो हज़ार अठारह को आया हुआ है। शालिनी, तनवीर और राशिद ने एक केक को साझा किया, एक केक को बांटा है। शालिनी ने, तनवीर और राशिद ने, तीनों ने एक केक को बांटा है। अब केक एक है, बांटा है, उसका बंटवारा कैसा करा है? एक तो शालिनी है, एक तनवीर है, एक राशिद है, ऐसे मैंने करा। अब आपसे कहेगा कि सालानी, शालिनी को मिला है एक बटा छह भाग, टोटल का एक बटा छह भाग, फिर इसको मिला है टोटल का एक बटा चार भाग। कई बार शेष का भी कहता है, हम शेष वाला नहीं कर रहे। अब कह रहा है कि शेष भाग इसको मिला, शेष इसको मिला। अब इसका भाग कैसे पता किया जाता है मेरे भाई? इसका भाग पता करने के लिए बहुत छोटी चीज है। अभी हमने कहा कि इसके नीचे वाले चीज को टोटल मानिए, या तो टोटल छह मानिए या टोटल चार मानिए। तो आप कहेंगे सर छह मानेंगे तो चार वाला पॉइंट में आएगा और चार मानेंगे तो छह वाला पॉइंट में आएगा। तो टोटल नीचे वाला हिस्सा मानिए बारह, टोटल मानिए बारह, इसके नीचे कुछ भी रहा हो लेकिन इन दोनों का लघुत्तम के हिसाब से मान लीजिए बारह। अब इसका बारह का छठा हिस्सा करके एक से गुणा करेंगे तो यहां तो दो आ जाना है। दूसरे वाले का हिस्सा चार का भाग इसमें देंगे तीन बार, इसका तीन आ जाना है। आप कहेंगे सर बारह में से दो इसको मिल गया, बारह में से तीन, ये समझ पाए होंगे। इसके जो नीचे वाला हिस्सा है उसको टोटल मानिए। जैसे पिछले प्रश्न में टोटल एक ही राशि थी तो नीचे जैसे एक ही होता तो छह को टोटल मानता, लेकिन तीन जने हैं तो अब टोटल किसे मानूं, छह का और चार का लघुत्तम लें उसको टोटल माने। तो छह चार चौबीस, चौबीस ले लीजिए या छः बारह ले लीजिए, जो भी आपके इच्छा हो वो ले लीजिए। तो बारह मैंने ले लिया, छः का भाग बारह में दो बार गया, ऊपर वाले से गुणा करके जैसे आप भिन्नों को जोड़ते समय लघुत्तम में लिखते हैं वैसे। अब तीसरे के पास क्या रहा, टोटल कितना माना है मेरे भाई, बारह। बारह में से दो यहां मिल गया, बारह में से तीन इसको मिल गया, तो पांच तो इन दोनों को मिल गया। यहां कितना मिला होगा, सात, यानी बारह में से सात, और बारह में से सात को कहते हैं बारह नीचे और सात ऊपर, सात बटा बारह आपका क्या आ जाता, उत्तर हो जाता, सात बटा बारह आ जाता, सात बटा बारह। अब आपके पास में ये, सॉरी ये सात बटा बारह ही है, ये सोलह नहीं है, सात बटा बारह बी ऑप्शन में, तो ये वाला हिस्सा आपका राइट आंसर हो जाता, सात बटा बारह टोटल आपका शेष राशिद वाला केक का हिस्सा। ये समझ पाए होंगे मैंने नीचे टोटल कैसे माना। अभी एक और क्वेश्चन दिखाता हूं ऐसा ही, जब तीन लोगों के बीच में ऐसा हिस्से टाइप से बांटना हो, हिस्सा कैलकुलेट करना हो या टोटल करना हो, देखिए कुल बटा हिस्सा निकालना हो तो नीचे होता है कुल, कुल में से उसे कितना प्राप्त हुआ, ये उसका क्या आता है, हिस्सा आता है। अब कुल कितना माने इसे, मान लो आपको ये पता भी नहीं था, ऐसे भी कर सकते थे कि इसको शेष मिलता है। आप कुल को क्या मानते, कुल क्या माने, तो छह और चार का लघुत्तम मान लेते तो आप कहते कुल को सर हमने बारह मान लिया। अब बारह में से एक बटा छह करें, कुल का एक बटा छह करेंगे तो इसे एक बटा छह से गुणा करेंगे तो ये तो दो आ जाएगा, इसे एक बटा चार से गुणा करेंगे तो एक जना दो आ जाएगा, इसमें से एक बटा चार करेंगे तो दूसरा तीन आ जाएगा, तीसरा शेष आ जाएगा, तो पांच ये और बारह में से शेष कितना, सात। तो प्राप्त और कुल कितना, तो कुल माना है आपने बारह और प्राप्त कितना हुआ है उसे सात। तो तीसरे कैंडिडेट का हिस्सा ऐसे डायरेक्ट भी निकाल सकते हैं, बहुत आसान चीज है। चलिए, बहुत सारे क्वेश्चन पिछली ग्रुप डी में ऐसा आए हैं, अभी मैंने हाल ही में आए हुए कुछ क्वेश्चंस भी आपके लिए उठाए हैं, तो इस दौर में कुछ ऐसी बातें पूछी जा रही हैं आपसे। एक पाइप का तीन बटा दस भाग कीचड़ में, चलिए एक पाइप है भाई, एक पाइप है, अब इसे सोचिएगा ऐसे, पाइप, पाइप का कीचड़ में कुछ हिस्सा है, कुछ हिस्सा क्या है, पानी में है, और शेष हिस्सा सतह के ऊपर है, सतह से ऊपर। तीन हिस्से दे रखे हैं आपको, इन तीनों में आप देखिए क्या कह रहा है। पाइप का तीन बटा दस हिस्सा कीचड़ में है, ये पानी का दूसरा हिस्सा तीन बटा पांच है, और शेष पांच मीटर ऊपर। अब शेष हिस्सा नहीं दिख रहा, ये तो दिख रहा है कि ऊपर कितना है तो पांच मीटर है, लेकिन हिस्से का मुझे पता नहीं। कह रहा है पूरे पाइप की लंबाई बताइए। अब देखिए आइडिया उसी की तरह सोचिएगा इसे।
आपसे कोई ये कह रहा हो कि उसकी तरह कैसे सोचें, तो मैंने कहा था नीचे इसके 10 है, इसके नीचे 5 है, तो टोटल पाइप को क्या मान लीजिए आप, टोटल पाइप को आप 10 मान लीजिए। आप कहेंगे सर टोटल पाइप को 10 मान लेते हैं क्योंकि 10 और 5 नीचे है, जो बटे वाला होता है वो टोटल मानिएगा। ये 10 में से 3 है, ये 5 में से 3 है, तो दोनों का लघुत्तम 10 मान लीजिए। अब 10 का भाग 10 में जाता है एक बार, तो ये तो 3, कीचड़ वाला हिस्सा कितना हो गया, 3 हो गया नीचे, ये कितना हो गया, 5 का भाग 10 में जाएगा दो बार, तो ये 6 बन जाएगा, 3 6, और इसको शेष मिल रहा है, तो 10 में से 10 माना है, 3 इसको मिल गया, 6 इसको 9, तो 1 इसको शेष मिला होगा। बस खत्म हो गई कहानी। अब आपका प्रश्न खत्म ही हो गया था। शेष एक बराबर कितना दे रखा है प्रश्न ने, 5। ये 5 मीटर शेष की वैल्यू गिवन है परीक्षा में, तो एक बराबर यदि 5 होता हो, एक बराबर 5 मीटर होता हो, तो कुल लंबाई को क्या माना है, 10, तो 10 बराबर बस इसके 0 चिपका देते, 50 मीटर आपका राइट आंसर रहा होता। यहां से सी ऑप्शन आपका राइट आंसर रह जाता। इतनी चीजें भी समझाने के लिए लिख रही जा रही हैं, बाकी ये आप पाइप, कीचड़, पानी, सतह से ऊपर ऐसे लिखने की कोई आवश्यकता थी नहीं। डायरेक्ट परीक्षा में क्या अप्रोच होनी चाहिए, परीक्षा में ऐसा होनी चाहिए कि भाई ये 3/10 है, परीक्षा में आप सोल्व करें तो ऐसे थोड़ी लिखिएगा आप। आप इसमें देखिए 10 में से 3 भाग कीचड़ है, ऐसे पढ़ें इसको, 10 में से 3 भाग कीचड़ है, इसको पढ़ें 5 में से 3 भाग पानी है। शेष, शेष तो अब शेष निकालना पड़ेगा, तो टोटल को हमने 10 मान लिया, 10 में से एक हिस्सा 3 हिस्सा, तो ये इधर हो गया डायरेक्ट ही। फिर यहाँ 5, तो नीचे 5 है तो 10 को पाँच बटा तीन बटा पाँच से गुणा करेंगे तो ये 2 बार, फिर 3, ये तो 6 हो जाएगा। ऐसे डायरेक्ट ही पता करें। और शेष इधर लिख दें, शेष इधर, तो शेष कितना बच गया, 10 में से 3, ये 6, ये 9, तो एक शेष बच गया। और शेष को पर्सन ने कितना मीटर बता रखा है, 5 मीटर। तो आप कहेंगे सर ये 5 मीटर दे रखा है ना, तो एक बराबर कितना मीटर हो गया, 5 मीटर। तो आप कहेंगे एक बराबर 5 मीटर, तो 10 बराबर कितना metre, 50 metre. This is the right answer, C option. चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। एक और बेहतरीन सा क्वेश्चन, बट वैसी ही आसान सी बात, छोटी सी बात। किसी बाल्टी का, बाल्टी का तो बाल्टी कितनी मान लो 11, 11 में से 4 भाग है वो 5 मिनट में भर रहा है। 11 में से कुल बाल्टी का हिस्सा, कुल बाल्टी है, कुल बाल्टी मान लो 11 की है, तो उसके 2 भाग हैं, एक तो 4 हिस्सा और एक कितना बच गया, 7 हिस्सा।
शेष बाल्टी को भरने में कितना टाइम लगेगा? तो चार हिस्सा भरने में, चार हिस्सा भरने में दोस्त इसे भरने में लगती हैं पांच मिनट, पांच मिनट। तो इसे भरने में कितने मिनट लगेंगे? ऐसे आपने बंटवारा कर लिया ना कि बाल्टी ग्यारह की मान लीजिए, ग्यारह में से चार, ग्यारह में से चार भरता है पांच मिनट में, तो ग्यारह में से सात भरेगा कितने मिनट में, ये आपको बताना था। चलिए चलिए तो अब इसे ढूंढ देते हैं हम। चार हिस्सा बराबर पांच मिनट होती है, पांच मिनट यानी इसके बराबर पांच मिनट कर दीजिए। चार बराबर पांच मिनट तो एक बराबर हो जाएगा पांच बटा चार, और सात बराबर पूछा गया है तो पांच बटा चार को सात से फिर गुणा कर दीजिए। एक वाली चीज को सात से गुणा करने से सात वाले का आ जाएगा। ये आ गया पैंतीस बटा चार, पैंतीस में चार का भाग देंगे इतने मिनट, तो आठ चौक बत्तीस, आठ मिनट तो कंप्लीट हो गई। और तीन बटा चार हिस्से को साठ से और गुणा करें। देखिए मिनट पूरा पूरा भाग जाए वो तो मिनट बना ले, हिस्सा जो आए उसको सेकंड बना ले। तीन बटा चार को साठ से गुणा करें, पंद्रह तीन पैंतालीस, तो पैंतालीस सेकंड। डी ऑप्शन यहां से आपका राइट आंसर रहा होता। आठ मिनट पूरी लगेंगी और पैंतालीस सेकंड और लगेंगी। तो यहां भी सीधी बात थी, डायरेक्ट सोचना था, इतना भी आप लिखते नहीं लिखते चलता, वैसे ही सीधा कि ग्यारह में से चार भाग है वो पाँच मिनट में भरता है, तो चार भाग बराबर पाँच मिनट, तो एक भाग बराबर पाँच बटा चार और सात भाग बराबर सात से गुणा पैंतीस बटा चार, पाँच बटा चार को सात से गुणा करेंगे पैंतीस बटा चार आएगा। चलिए एक छोटा सा क्वेश्चन और दिखा देता हूं। तो इसी प्रकार से आप मेरे साथ रोजाना जुड़िएगा, आपकी ग्रुप डी के जो मैथ्स के क्वेश्चन हैं या इवन कहीं भी जा रहे हैं आप, देखिए मैथ्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसे आप देखे जाइए, सुने जाइए, कोई सी भी एग्जाम में काम लीजिए, ये साला एक जैसा ही है। वर्ल्ड के किसी भी कोने से मैथ्स को देखा जाए वो एक जैसी ही है। यहाँ भी दो प्लस एक तीन होता है, अमेरिका में भी दो प्लस तीन एक होता है। बाकी सब्जेक्ट्स ऐसे होते होंगे कि साला वहां पर अलग से पॉलिटिकल पढ़ना पड़ता होगा, राजनीतिक विज्ञान वहां अलग है, अमेरिका में अलग है, ब्रिटेन में अलग है, लेकिन साला मैथ के साथ ऐसा कोई पंगा नहीं है। मैथ्स में तो सभी जगह दो प्लस दो चार ही होता है, दो प्लस दो चार ही होता है। चलिए ये वाला क्या था, ये तो छोटी बात है। तेईस सही दो बटा सात मीटर लंबी पंद्रह छोटी छड़ों को जोड़ा गया है, तो बड़ी छड़ की लंबाई कितनी हो गई होगी? तो गुणा कर दीजिए, जैसे दो दो की पंद्रह को जोड़ा जाता तो आप कहते सर तीस मीटर की लंबाई हो गई, दो दो मीटर वाली होती तो तीस मीटर हो जाती, तो गुणा करने से पता चल जाता है। यहां भिन्न दे दिया थोड़ा सा डराने के लिए, तेईस सही दो बटा सात को पंद्रह से गुणा कर दीजिए, ये कुल लंबाई हो गई, ये कुल लंबाई हो गई। तो आप ये कहेंगे सर पंद्रह से गुणा करेंगे तो इसे मिश्र भिन्न को सामान्य भिन्न, लेकिन एक ध्यान देने की बात है, तेईस से कुछ ज्यादा हो तो तेईस प्लस दो बटा सात लिख दें। ऐसे मिश्र भिन्न को गुणा करें तो ऐसे कर दें, अलग करके कर दें, या मिश्र भिन्न छोटी नंबर हो तो सीधा सामान्य भिन्न बना के। अब ये पंद्रह है वो तेईस से भी गुना होगा और ये पंद्रह दो बटा सात से भी गुना होगा। तो तेईस से गुणा कर रहा हूं मैं, पंद्रह ती पैंतालीस, पांच आ जाएगा, पंद्रह दुआ तीस और चार हासिल ये चौंतीस, तीन सौ पैंतालीस तो डायरेक्ट हो गया। प्लस इसके पास इस दूसरे से गुणा कीजिए तो पंद्रह दुआ तीस, तीस बटा कितना हो गया सात, तो तीस में सात का भाग देंगे चार बार जाएगा, चार सही दो बटा सात बचेगा और इधर बचेगा तीन सौ पैंतालीस। आंसर तीन सौ पैंतालीस ये पूरा है, चार ये इसके पास है तो तीन सौ उनचास और दो बटा सात और तीन सौ उनचास सही दो बटा सात, तीन सौ पैंतालीस में चार जोड़ेंगे तो तीन सौ उनचास हो जाएगा और दो बटा सात रहेगा। तो ये कुछ क्वेश्चन थे आपके और जिन्हें देखा होगा आपने और एंजॉय भी किया होगा। इसी प्रकार से कुछ बीस पच्चीस मिनट की वीडियो मैं रोजाना टाइम निकाल के आपके लिए लाता रहूंगा। आप भी हमें सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके हमें पैसे नहीं मिलते हैं, बस हमें वहां से आपके द्वारा भेजा गया एनर्जी का सिंबल होता है। तो हम थोड़े एनर्जेटिक होते हैं, आपके लिए काम थोड़ा सा और बढ़ चढ़ के करते हैं, और तो होता ही क्या है, और आपका भी कोई वहां से पैसा खर्च नहीं होता है। कुछ छोटी मोटी बात जो आप मुझे कहीं से ज्वाइन कर सकते हैं, टेलीग्राम, टेलीग्राम पे अपना RD maths charger करके ग्रुप है, उस ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। RD maths charger direct search कीजिए या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है। जितने भी लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, चाहे वो ऐप का लिंक हो चाहे वो फेसबुक हो, वहां पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मैथ्स को बेहतर बनाने का काम जारी है और आगे और भी जोर शोर से जारी रहेगा। किसी भी टॉपिक की और अन्य वीडियो देखने के लिए आप प्लेलिस्ट को जरूर विजिट करते रहिए। इन दिनों में एक दो वीडियो को भी आप रिवाइज करके चले गए तो परीक्षा में वो निश्चित तौर से आपको आगे बढ़ा देगी। इसी प्रकार से RD Sir Ray ऐप है, ऐप है RD Sir Ray, R A Y, ऐसे आप प्ले स्टोर पे चेक करेंगे, ये है, रजिस्टर्ड कर लें और वहाँ भी आप अपने लाइक कुछ सौ पचास रुपये के कोर्स हों उनमें एनरोल कर सकते हैं। छः महीने तक रोज़ाना के दस बीस पैसे देकर आप वहाँ सीख सकते हैं। बिल्कुल बहुत आसान चीज़ें, दस बीस पैसे में आजकल आता ही क्या है। लेकिन आप ये कह सकते हैं कि आरडी सर का मैथ्स रीजनिंग वाला कोर्स पर डे हमें बीस तीस पैसे में मिल जाता है। चलिए तो अगले वाले वीडियो में और ज़बरदस्त क्वेश्चंस के साथ मुलाकात होगी आप सभी से। आप खुश रहिए, अपना ख्याल रखिए, लाइक करते रहिए चैनल को और शेयर भी कर दीजिएगा इसे। मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में। धन्यवाद।